जन्मभूमि परिसर में आज तीसरे दिन का अनुष्ठान शुरू हो चुका है और देखा जाए तो आज मुख्य रूप से जलाधिवास और गंधाधिवास होगा। और इस वक्त मेरे साथ करपात्री जी महाराज हैं जो हमें आज के अनुष्ठान के बारे में समझाएंगे और पूरी प्रक्रिया क्या होती है और ये जो विधि है ज़रूरी क्यों होता है, इन तमाम चीज़ों को लेकर करपात्री जी महाराज से बात करते हैं। महाराज जी, आज तीसरे दिन का अनुष्ठान है और देखा जाए तो इक्यावन इंच की जो प्रतिमा तैयार की गई है वो कल ही गर्भगृह में पहुंचा दी गई। हालांकि ऐसी सूचना है कि उसको 20 तारीख को वास्तु पूजा के बाद उसको वहां पर प्लेटफॉर्म पर स्थापित किया जाएगा, लेकिन आज जलाधिवास है और गंधाधिवास है, ये प्रक्रिया होती क्या है?
नीलाम्बुजश्यामलकोमलाङ्गं सीता समारोपितवामभागं पाणौ महासायकचारुचापं नमामि रामं रघुवंशनाथम। आज जो है भगवान श्री राघवेंद्र सरकार के जो बालक स्वरूप हैं, उनके जो छत, जो छाया है, यानी मूर्ति है, जो विग्रह है, आज उसका तृतीय दिवस में जलाधिवास है। जलाधिवास में श्री सरकार को भारतवर्ष के या विदेश से जितने भी तीर्थों के जल आए हुए हैं, उस सारे तीर्थों के जल में उनका जलाभिषेक कराया जाएगा और सुगंधित तैलादि लगाया जाएगा। सुगंधिवास जिसको कहा जाते हैं, ये तैलादि लगा करके उनको मार्जित करेंगे और मार्जित करने के बाद आज उनको वहाँ पर स्थापित करेंगे। ये तृतीय दिवस के अनुष्ठान का प्रबंध होता है। अतः सरकार हमारे चूँकि बहुत कोमल हैं और शरीर उनका पुष्पों से भी अधिक कोमल है, इस नाते सैनैः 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 सनैः नीलाम्बुज श्यामल कोमलांगम सीता समारो पीत वाम भागम पाणौ महासायक चारु चापम नमामि रामम रघुवंशनाथम। पीत भागम मतलब उनके जो है शरीर पे ये पीत कलर का रंग का सुगंधित जो है चंदन लगाया जाएगा, औषधि लगाई जाएगी, सुगंध लगाया जाएगा और जलाधिवास होगा। और इसी के साथ साथ हमारे वैदिक विद्यार्थियों के द्वारा उनके शरीर के लेपन के लिए जो पूरी विधि होती है वो सब किया जाएगा। सुगंध इत्र लगा करके आज ये तृतीय दिवस का अनुष्ठान पूरा किया जाएगा हमारे सरकार को।
महाराज जी, देखा जाए तो कल नवरत्न भी वहाँ डाले गए हैं, जो वहाँ पर एक खंभा बना है, कहा जा रहा है कि उसमें नवरत्न डाले गए, तो ये क्यों डाला जाता है और जो कल चांदी की प्रतिमा को जो भ्रमण कराया गया पूरे परिसर में, वो क्यों जरूरी होता है?
ऐसा है कि जब सरकार को अपने गर्भगृह में स्थापित किया जाता है तो वहाँ पर नवरत्नों को पहले पृथ्वी के अंदर समर्पित किया जाता है कि हमारे सरकार जो होगा आसन जो होगा वो नवरत्नों के ऊपर होगा। इस कारण जो है कल सोना इत्यादि मिला करके नवरत्न गर्भगृह के चारों कोनों में और मध्य में पहले से स्थापित कर दिया जाएगा। उसके बाद सरकार गर्भगृह मतलब होता है कि गर्भ, गृह मतलब होता है माँ का गर्भ, और माँ का गर्भ और गृह मतलब जहाँ बच्चे माँ के गर्भ में रहते हैं, तो स्थान अत्यंत सुरक्षित होना चाहिए, सुसंगठित होना चाहिए, सुरम्य होना चाहिए, कोमला कोमलांगता की प्रकाष्ठा होनी चाहिए। इस कारण गर्भगृह में श्री सरकार के नवरत्नों को पहले डाल करके रख करके तब परमात्मा को वहाँ पर स्थापित किया जाएगा।
बहुत बहुत धन्यवाद महाराज जी। तो देखिए, मेरे साथ करपात्री जी महाराज थे जिन्होंने हमें अनुष्ठान के बारे में समझाया कि आखिर जो अनुष्ठान चल रहा है उसका महत्व क्या है और ये जरूरी क्यों होता है। हालांकि देखा जाए तो आज अनुष्ठान के तीसरे दिन जलाधिवास होगा, गंधाधिवास होगा और इसको लेकर भी विस्तार से करपात्री जी ने हमें बताने की कोशिश की कि आखिर जलाधिवास का जब अनुष्ठान होता है तो उसकी पूरी प्रक्रिया क्या होती है। वीडियो जर्नलिस्ट सैफुल हसन के साथ अविनाश सिंह, न्यूज़ नेशन, अयोध्या।